जय हिंद दोस्तों, welcome to my YouTube channel state job. दोस्तों अगर आप चैनल पर नहीं आए हो तो आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा डेली जॉब नोटिफिकेशन के लिए। दोस्तों छोटी यूट्यूबर हो, आपकी एक सब्सक्राइब मेरे लिए मायने रखते हैं। हो सके तो वीडियो अच्छे लगे लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा। दोस्तों ये जो पिक्चर आप देख रहे हैं ये CISF का जो फायरमैन यूनिट है उसका पिक्चर है दोस्तों। सही देख रहे हो, सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स यानी CISF पे कांस्टेबल फायरमैन का भर्ती होने वाला है। टोटल पोस्ट ग्यारह सौ थर्टी पोस्ट है, ठीक है। डियर फ्रेंड्स, आप लोगों को जो वेतन क्रम दिया जाएगा मैं आप लोगों को ऑफिशियल नोटिफिकेशन से दिखाने वाला हूँ किस स्टेट में कितना वैकेंसी है, किस यूनियन टेरिटरी में कितना वैकेंसी है, ठीक है। वेट कीजिए, आ रहा हूँ। सैलरी आप लोगों को मिलेगा इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर उनहत्तर हज़ार एक सौ का पे स्केल आप लोगों को मिलेगा पर मंथ। क्वालिफिकेशन वो भी आप लोगों को ऑफिशियल नोटिफिकेशन से बताने वाला हूँ, ट्वेल्व पास, ठीक है। दोस्तों एज लिमिट अठारह से लेकर तेईस ईयर you are general category के लिए एक अक्टूबर दो हज़ार एक से पहले नहीं होना चाहिए आपका जन्म और एक थर्टी सितंबर दो हज़ार छः के बाद में नहीं होना चाहिए, ठीक है। और एज रिलैक्सेशन मिलेगा गवर्नमेंट रूल के हिसाब से, आप लोगों को ऑफिशियल नोटिफिकेशन से दिखा रहा हूँ। Job category central government job है, लेकिन temporary basis, permanent word use नहीं किया गया है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपका नौकरी चले जाएगा कभी भी, ऐसा नहीं है, आपका नौकरी चलता रहेगा। Job location across the across India, India के कहीं भी आपका पोस्टिंग हो सकता है। सिलेक्शन प्रोसेस जो होगा दोस्तों, पहले पहले आपका फिजिकल लिया जाएगा, पहले आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा। फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट के बाद आपका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट लिया जाएगा, यानी आपका नाप, बॉडी, चेस्ट ये सब लिया जाएगा। उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद आपको कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट भी हो सकता है या फिर इसको O M R sheet basis exam भी आपका लिया जा सकता है, ठीक है। एक एग्जाम होगा रिटर्न, वो पास हो जाएंगे तो आपको मेडिकल में लिया जाएगा, मेडिकल में दो गुना लिया जाएगा, ठीक है, टू टाइम। जितना भी टोटल वैकेंसी है उसका दो गुना मेडिकल में लेगा, यानी मेडिकल थोड़ा टफ होने वाला है, ठीक है। Apply mode online, cut off mark क्या होगा नहीं होगा वो भी मैं आप लोगों को ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिखा रहा हूँ, ठीक है। आप लोग वीडियो पे बने रहिए, स्किप करेंगे तो आप लोग स्किप करेंगे तो आप लोग को डिटेल्स नहीं मिलेगा, इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा, पूरा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। मैं जितना जल्दी हो सके ख़त्म कर दूंगा, ठीक है। आपका जो ऑनलाइन अप्लाई स्टार्ट होने वाला है वो इकतीस अगस्त दो हज़ार चौबीस से होने वाला है। अप्लाई का last date thirty September two thousand twenty four. जिनको अप्लाई करना है आप इसे तैयारी शुरू कीजिए फिजिकली फिट होने के लिए। Application fee S C S T ex serviceman candidate को कोई एप्लीकेशन फ़ी की जरूरत नहीं है, जनरल कैंडिडेट को सौ रुपये देना होगा। दोस्तों official website W W W dot C I S F R E C double T dot C I S F dot gov dot in. मेरे प्यारे दोस्तों ये देखिए ऊपर में शुरुआत में आप लोगों के लिए डेट्स दिया हुआ है, इकतीस अगस्त से लेकर तीस सितंबर तक आप लोगों को अप्लाई करना होगा। Closing date. Male Indian, only male candidate apply कर सकते हैं, यानी पुरुष कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, महिलाओं के लिए यहाँ पे कोई पोस्ट नहीं है, ठीक है। देखिए टेम्प्रोरी बेसिस बोला गया है कि filling the temporary post.
ठीक है। लेवल थ्री का सैलरी आप लोगों को पेंशन सिस्टम मिलेगा, defined contributory pension system known as the national pension system, जिसको नेशनल पेंशन सिस्टम बोलते हैं वो पेंशन भी आप लोगों को मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए आप लोगों को application will be accepted through online mode only, आप लोगों को सिर्फ ऑनलाइन अप्लाई करना है, कोई हार्ड कॉपी ऑफलाइन आप लोगों को सेंड नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। देखिए शुरुआत में आपका selection process, physical efficiency test, physical standard test, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, रिटन एग्जामिनेशन, उसके बाद डिटेल मेडिकल एग्जामिनेशन लिया जाएगा आपका, ठीक है। उसके बाद रिव्यू मेडिकल एग्जामिनेशन, दो मेडिकल एग्जामिनेशन होगा आपका, कितना टफ होगा medical. Written examination under O M R base होगा या फिर कंप्यूटर बेस्ड होगा, ठीक है। और इंग्लिश क्वेश्चन पेपर जो होगा वो हिंदी में और इंग्लिश में सेट किया जाएगा, जो आपकी पसंद आप उसी भाषा से लिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर दिया हुआ है कैसे the candidate हो qualify the physical efficiency test, physical standard test, document verification and written examination जो हो जाए तो शॉर्ट लिस्टेड स्टेट वाइज अथवा area wise, the category wise, state wise and area wise, category wise आप लोगों को ई एस आई लिया जाएगा। तो आप लोगों को बाद में basis of the performance in the written examination for the appearing the details medical examination, आप लोगों को डिटेल्स मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए बता भेजा जाएगा पहले, ठीक है। The number of candidate short listed of D M E will be about two time, जो दो गुना जितना टोटल वैकेंसी दो गुना लिया जाएगा, यानी one is to two ratio में आपको लास्ट में मेडिकल में भेजा जाएगा, यानी एक कैंडिडेट को रखेगा, एक कैंडिडेट को बाद मतलब एलिमिनेट करेगा। आप सोच सकते हो कितना टफ एग्जामिनेशन होने वाला है। दो कैंडिडेट लिया जा रहा है, चूज किया जा रहा है, दो में से लास्ट में एक को रखेगा मेडिकल में, ठीक है। इसलिए बॉडी को फिट रखिएगा, कोई पे कुछ खराबी ना आ जाए, ठीक है। ऐसे बाकी प्रोसेस आप लोग देख सकते हैं। वैकेंसी डिटेल देखते हैं दोस्तों, आपका वैकेंसी डिटेल जो होगा कौन सा स्टेट में कौन सा यूनिट में कितना पोस्ट है आप यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। देख लेते हैं यहाँ से वैकेंसी, ये देखिए आपका लेवल पी के सैलरी मिलेगा। Vacancy nationality candidate must be citizen of India, Indian कोई भारत के नागरिक अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। आप ऐसा देख सकते हैं। अंडमान में कोई पोस्ट नहीं है। आंध्र प्रदेश में जो पूरी स्टेट में सत्ताईस पोस्ट है और जो नक्सली अफेक्टेड एरिया है, मिलिटेंसी एरिया, वहाँ पर फाइव पोस्ट है, ठीक है। उस जगह के लिए फाइव पोस्ट है। डियर फ्रेंड्स, अरुणाचल प्रदेश के लिए पूरी स्टेट के लिए पंद्रह पोस्ट है। आसाम के लिए वन हंड्रेड सिक्सटी फोर है। दोस्तों यहाँ पर जितना भी पोस्ट बताए गए हैं सबसे ज़्यादा आसाम के लिए दिया गया है और दूसरा दिया गया है उत्तर प्रदेश के लिए। उत्तर प्रदेश के लिए एक सौ आठ, आसाम के लिए एक सौ चौंसठ पोस्ट है। ज़्यादा पोस्ट आसाम के लिए है किसी भी स्टेट में अगर वैकेंसी है, ठीक है। तो बिहार में पूरी स्टेट के लिए छप्पन, ठीक है। चंडीगढ़ के लिए, चंडीगढ़ में कोई पोस्ट नहीं है। छत्तीसगढ़ के लिए पूरी स्टेट में चौदह पोस्ट है और जो नक्सली एरिया है छत्तीसगढ़ का, नक्सली एरिया में, मिलिटेंसी एरिया में इकचालीस पोस्ट है।
नक्सल एरिया के लिए, ठीक है। दादर नगर हवेली दमन एंड दीव के लिए कोई पोस्ट नहीं है। यूनियन टेरिटरी दिल्ली के लिए नाइन पोस्ट है, गोवा के लिए वन पोस्ट है और गुजरात के लिए पूरे स्टेट के लिए बत्तीस पोस्ट है। हरियाणा के लिए चौदह पोस्ट है, हिमाचल के लिए four post, Jammu Kashmir union territory के लिए पैंसठ पोस्ट है, झारखंड के लिए पूरी स्टेट के लिए अठारह वैकेंसी है और नक्सली अफेक्टेड मिलिटेंसी एरिया के लिए झारखंड का उनतीस पोस्ट है। कर्नाटका में कर्नाटका के लिए थर्टी थ्री पोस्ट है, केरला के लिए उन्नीस पोस्ट है। कर्नाटका की पूरी स्टेट के लिए अठारह पोस्ट है और नक्सली अफेक्टेड जो एरिया है उन लोगों के लिए उन्नीस पोस्ट है। लद्दाख के लिए एक पोस्ट है। लक्षद्वीप में कोई पोस्ट नहीं है। मध्य प्रदेश में दोस्तों पूरी स्टेट में उनतालीस पोस्ट है और नक्सली अफेक्टेड जो एरिया है मिलिटेंसी एरिया वहाँ पर सेवनटीन पोस्ट है जगह के लिए, ठीक है। महाराष्ट्र पूरी स्टेट के लिए इकसठ पोस्ट है और मिलिटेंसी नक्सली अफेक्टेड एरिया के लिए ग्यारह पोस्ट है। मणिपुर में सोलह पोस्ट है, मेघालय में बाईस, मिजोरम में आठ पोस्ट है, नागालैंड में पंद्रह पोस्ट है। आप लोग कास्ट वाइज वैकेंसी देख लीजिएगा, ठीक है। उड़ीसा में उड़ीसा में पूरे स्टेट में तेईस पोस्ट है और नक्सली मिलिटेंसी एरिया में इकतालीस पोस्ट है। पुदुचेरी में एक पोस्ट है, पंजाब में पंद्रह पोस्ट है, राजस्थान में सैंतीस पोस्ट है, सिक्किम में कोई पोस्ट नहीं है, तमिलनाडु में थर्टी नाइन पोस्ट है तमिलनाडु के लिए और तेलंगाना के लिए उन्नीस पोस्ट है पूरी स्टेट के लिए और नक्सली अफेक्टेड एरिया के लिए तेलंगाना में सात पोस्ट है। त्रिपुरा के लिए छब्बीस पोस्ट है, उत्तर प्रदेश के लिए एक सौ आठ पोस्ट है, उत्तराखंड के लिए पाँच पोस्ट है, वेस्ट बंगाल के लिए पूरे स्टेट के लिए उनचास पोस्ट है और नक्सल मिलिटेंसी एरिया के लिए छः पोस्ट है, ठीक है। यहाँ पर आप अगर कास्ट वाइज देखें तो यूआर कैंडिडेट के लिए चार सौ छियासठ पोस्ट है, ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट के लिए एक सौ चौदह पोस्ट है, एस सी कैंडिडेट के लिए एक सौ तिरपन पोस्ट है, एस टी कैंडिडेट के लिए एक सौ इकसठ पोस्ट है और ओ बी सी कैंडिडेट के लिए दो सौ छत्तीस पोस्ट है। टोटल ग्यारह सौ इकतीस पोस्ट है। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। एजुकेशनल जो क्वालिफिकेशन आपको ट्वेल्व पास होना चाहिए with science subject. Science subject जैसे कि फिजिक्स, मैथमेटिक्स, केमिस्ट्री, ये सब सब्जेक्ट आपको होना चाहिए, यानी साइंस स्ट्रीम में ट्वेल्व पास आपको होना चाहिए, ठीक है। एज लिमिट आप देख सकते हैं अठारह से लेकर तेईस ईयर जनरल यूआर कैटेगरी के लिए और एज रिलैक्सेशन देख सकते हैं आप लोगों को कैसे मिलेगा। यहाँ पर देखिए एस सी एस टी को पाँच साल, ओबीसी को तीन साल, एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट को तीन साल और देखिए चिल्ड्रन जो लोग जो गुजरात रायोट में थे दो हज़ार दो का विक्टिम फैमिली और 1984 का जो सिख रायोट हुआ था उसका उस रायोट का जो उस टाइम का जो 1984 रायोट का जो विक्टिम फैमिली से है उस फैमिली का अगर कोई विक्टिम फैमिली से है तो आप लोगों के लिए देखिए you R E W S family के लिए five year, O B C candidate के लिए आठ साल, एस सी एस टी candidate को दस साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा। आपको एज रिलैक्सेशन का पार्ट भी मिल गया, ठीक है दोस्तों। ये आपका एप्लीकेशन फ़ी, आपको सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी देना होगा। S C S T ex service P W इसके छूट है जो मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बता चुका है, ठीक है। आप लोगों को कैसे पेमेंट करना अगर नहीं करना आप ऐसे देख सकते हैं, ठीक है। देखिए एप्लीकेशन करंट करेक्शन, अगर एप्लीकेशन फिलअप करते हो आपको कोई गलती हो जाता है तो दस, दस अगस्त, ग्यारह अगस्त, सॉरी फ्रेंड्स, दस अक्टूबर, ग्यारह अक्टूबर एंड बारह अक्टूबर, ये तीन दिन आप लोगों के लिए विंडो खुला रहेगा एप्लीकेशन को करेक्शन के लिए, ठीक है।
My dear friends, ये जो आपका फिजिकल प्रोसीड्यूर होने वाला है ये देख सकते हैं। फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट पाँच किलोमीटर दौड़ना होगा आपको चौबीस मिनट में, तो आप इससे तैयारी शुरू कर दीजिए। सिर्फ एक ही फिजिकल टेस्ट होगा, सिर्फ दौड़ना होगा और बाकी कुछ नहीं है। तो फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट में आप लोगों को क्या क्या होना, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट आप ये से देख सकते हैं। नॉर्मल, नॉर्मल जो कैंडिडेट है उन लोगों के लिए आपका हाइट एक सौ सत्तर सेंटीमीटर होना चाहिए, बहुत ही लंबा होना चाहिए, और चेस्ट का नाप होना चाहिए अस्सी नॉर्मल और पचासी फुलाने के बाद पाँच सेंटीमीटर आप लोगों को फुलाना होगा। दोस्तों तीन नंबर में आपको रिलैक्सेशन मिलेगा फिजिकल स्टैंडर्ड में, किस कास्ट को यहाँ से देख सकते हैं। रिलैक्सेशन फॉर कैंडिडेट जो लोग हिली एरिया से हैं, जैसे कि गढ़वाल, कुमाऊन, हिमाचल प्रदेश, Gorkhas, Dogras, Marathas, Sikkimese, Ladakh, Kashmir valley of Jammu and Kashmir and north eastern state, जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स अगर वहाँ से है आप लोग, जो प्लेस अभी बताया गया है, तो आप लोगों को एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होने से आप अप्लाई कर सकते हैं। और आपका जो चेस्ट का नाप होना चाहिए वो सेवेंटी एट नॉर्मल होना चाहिए और फुलाने के बाद थर्ट एट्टी थ्री सेंटीमीटर होना चाहिए, पाँच सेंटीमीटर आपको लोगों को फुलाना पड़ेगा। जैसे देखिए candidate hailing from Gorkha territorial administration, जो लोग गोरखा टेरिटोरियल एडमिनिस्ट्रेशन के अंडर में आते हैं, जैसे कि sub division, sub division of Darjeeling district, namely, namely क्या है दार्जिलिंग, कालिम्पोंग, कुर्सेवंग, दोस्तों स्पेलिंग मोस्ट होगा तो माफ कीजिएगा, ठीक है। And including the following moujas, moujas sub division of this district, जैसे कि आप यहाँ से अगर आप इस मौजा सब डिवीजन से आते हैं दार्जिलिंग का, ठीक है, आप लोग अगर आप ये देखिए यहाँ पर टोटल अठारह मौजा सब डिवीजन के बारे में बात किया गया है, अगर वहाँ से भी है तो आप लोगों को मिलेगा। The candidate belonging to the tribal Adivasi, tribal अथवा आदिवासी इंक्लूडिंग मिजोस एंड नागा, जो लोग मिजो नागा से है, मिजो नागा जो ट्राइबल आदिवासी है, तो आप लोगों को देख सकते हैं यहाँ पर जितना भी ट्राइबल एरियाज बताए गए हैं, ठीक है, यह सब देख लीजिएगा। एक सौ बासठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर आप लोगों को होने से आप अप्लाई कर सकते हो। और आपका चेस्ट का नाप सतहत्तर सेंटीमीटर नॉर्मल और फुलाने के बाद बिरासी सेंटीमीटर होना चाहिए, ठीक है, यहाँ से देख सकते हैं दोस्तों। बाकी, बाकी डिटेल्स आप लोग ऐसे देख लीजिएगा। दोस्तों जो जो मेन मेन चीज़ें ज़रूरी है वो ही मैं आप लोगों को दे रहा हूँ, ठीक है। देखिए रिटन एग्जाम, रिटन एग्जाम जो ओ एम आर बेस भी हो सकता है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट भी हो सकता है, ठीक है। क्या होगा नहीं होगा बाद में आपको ईमेल करके एडमिट में बोल दिया जाएगा। दोस्तों यह सब देख सकते हैं। Part A general intelligence and reasoning पच्चीस एम सी क्यू पच्चीस mark, general knowledge and general awareness पच्चीस एम सी क्यू पच्चीस mark, emergency sorry friends elementary mathematics जो क्लास वन टू एट या फिर one two one two eight जो स्टैंडर्ड का जो मैथमेटिक्स है वो पच्चीस एम सी क्यू पच्चीस मार्क, और इंग्लिश अथवा हिंदी जो आप चूज़ करेंगे वही होगा, ठीक है, इंग्लिश अथवा हिंदी होगा, पच्चीस एम सी क्यू पच्चीस मार्क। टोटल कितना होगा एक सौ बीस मिनट, दो घंटा आप लोगों को टाइम मिलेगा सौ मार्क के लिए, ठीक है।
दोस्तों सबसे अच्छी बात क्या है, यहाँ पर कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, मतलब अगर आप गलत आंसर करते हो तो भी आपका मार्क काटा नहीं जाएगा, इसलिए आप पूरा की पूरा आंसर कर सकते हो, ठीक है, बेझिझक। और क्वेश्चन पेपर हिंदी में भी होगा, इंग्लिश में भी होगा, आप आप चूज करके ले लीजिएगा आप किससे अप्लाई करना चाहते हैं, ठीक है। The question paper in the written examination twelfth standard science subject, ये जो क्वेश्चन पेपर होगा ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का होगा। बाकी जो नॉलेज, जो जनरल नॉलेज वगैरह होगा, जनरल नॉलेज सिर्फ मैथमेटिक्स को छोड़ के बाकी जो पार्ट्स होगा सभी पार्ट्स ट्वेल्थ स्टैंडर्ड लेवल का क्वेश्चन आप लोगों को किया जाएगा, ठीक है। इसलिए थोड़ा अच्छे से पढ़ाई कीजिएगा। मेडिकल स्टैंडर्ड कैसे होगा कैसे नहीं होगा आप लोग ऐसे थोड़ा देख लीजिएगा, ठीक है। Content, location, size, tattoo, tattoo कहाँ कहाँ नहीं होना चाहिए, किस प्रकार से नहीं होना चाहिए, आप लोग थोड़ा देख लीजिएगा। मैं इतना पढ़ पढ़ के बताना चाहूँगा तो वीडियो और लंबा हो जाएगा। मोड ऑफ सिलेक्शन, आपका जो सिलेक्शन किया जाएगा पहले मैं बता चुका हूँ कैसे सिलेक्शन होगा। आपका जो परसेंटेज होगा टोटल आप लोगों को U R E W S ex serviceman को थर्टी फाइव परसेंट पाना होगा, S C S T O B C को थर्टी थ्री परसेंट टोटली पाना होगा, ठीक है। मेरिट लिस्ट कैसे तैयार किया जाएगा यहाँ पर दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। दोस्तों नोटिफिकेशन में और थोड़ा नीचे जाते हैं, नोटिफिकेशन की इक्कीस नंबर बाईस नंबर पेज में आप देख सकते हैं। आप जब ऑनलाइन अप्लाई करेंगे तो आप लोगों को इस प्रकार का एप्लीकेशन फॉर्म आप लोगों को मिलेगा ऑनलाइन। यहाँ पर बगल में हिंदी से आप लोगों को बोला गया है, आप लोग हिंदी से भी पढ़ सकते हैं, हिंदी में भी पढ़ सकते हैं। कहाँ से डिटेल्स, जैसे कि आपका नाम पूछा गया, नाम कहाँ पे पूछा गया है, मेट्रिकुलेशन या फिर सेकेंडरी में आपका जो एडमिट या फिर मार्कशीट में जो नाम था वो नाम आपको यहाँ पर देना है। उसके बाद वेरीफाई नेम मतलब दोबारा आपका नाम फिर से डालना है, नाम वेरीफाई करने के लिए, ठीक है। उसके बाद देखिए have you ever change your name, क्या आपने कभी आपका नाम चेंज किया है, एफिडेविट किया है, ठीक है ना। कोई कोई नाम चेंज करता है, टाइटल चेंज करता है, ऐसा किया है तो अगर किया है तो येस, अगर नहीं किया है तो नो। अगर येस तो आपको लिखना है न्यू नेम, जो चेंज नेम किया था आपको लिखना होगा। देखिए न्यू नेम अथवा चेंज नेम क्या हुआ वो लिखना होगा, ठीक है। उसके बाद आपका पिताजी का नाम, आपका माध्यमिक और ट्वेल्व में जो मार्कशीट मार्कशीट में रिजल्ट में है वही लिखना है। उसके बाद वेरीफाई पिताजी का नाम, आपका पिताजी का नाम भी वेरीफाई करना है, मतलब फिर से डालना है। उसके बाद आपका माताजी का नाम सेम सेम माध्यमिक या ट्वेल्व के मार्कशीट में जो होगा वही वेरीफाई मदर नेम फिर से लिखना है। Date of date of birth, date of birth किसका लिखना है, आपका डेट ऑफ बर्थ लिखना है यहाँ पे, आपका डेट ऑफ बर्थ फॉर्म आपका है तो आपका ही, ठीक है, आपका डेट ऑफ बर्थ। उसके बाद वेरीफाइड डेट ऑफ बर्थ दोबारा से डालना है, date of birth, date of birth भी मैट्रिक माध्यमिक के हिसाब से, ठीक है, ट्वेल्व की मार्कशीट के हिसाब से। उसके बाद दोस्तों जेंडर, जो आपका मेल, क्योंकि यहाँ पर मेल कैंडिडेट ही अप्लाई कर सकते हैं, फीमेल के लिए कोई पोस्ट नहीं है, मेल। उसके बाद वेरीफाई जेंडर, मेल पे दोबारा से क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद enter the enter letter as below, देखिए यहाँ पर एक लेटर दिया है, ग्रीन कलर करके रख दिया, थोड़ा लाइट ग्रीन, इस तरह सा, इस तरह का।
पासवर्ड आप लोग को भी मिलेगा जब आप अप्लाई करेंगे। ये वर्ड नहीं मिलेगा, ये अलग अलग आते हैं, ठीक है। आपको आएगा तो आने से आपको इसको बॉक्स में बिठाना है। देखिए नीचे बगल में सबमिट दिया हुआ है, आप लोगों को सबमिट में क्लिक करना है, सबमिट हो जाएगा। उसके बाद आप लोगों को ये फॉर्म खुलेगा, जो प्रोफेशनल डिटेल्स, आप लोगों को आपका नाम, अगर आपने कभी नाम चेंज किया था तो चेंज नाम, अगर नहीं किया तो नहीं है, छोड़ देना है, ठीक है। उसके बाद पिताजी का नाम, उसके बाद आपका माताजी का नाम, उसके बाद आपका डेट ऑफ बर्थ, उसके बाद आपका जेंडर मेल, ठीक है। उसके बाद आपका mobile number, mobile number valid mobile number दीजिएगा ताकि आपको ज़रूरत पड़ने से कॉल कर सके। Verify mobile number, mobile number दोबारा से दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद ईमेल आईडी, एक वैलिड ईमेल आईडी दीजिएगा ताकि आपके साथ कम्युनिकेशन कर सके, क्योंकि आप आजकल ईमेल आईडी से ही कम्युनिफाई होते हैं, ठीक है। कॉन्फर्म ईमेल आईडी, दोबारा से आपको ईमेल आईडी डालना है, ठीक है। उसके बाद डिक्लेरेशन, डिक्लेरेशन में नीचे देखिए I agree लिखा हुआ है, यहाँ पर एक बॉक्स है, यहाँ पर क्लिक कीजिएगा, एक राइट मार्क उठेगा। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे सॉरी फ्रेंड्स स्क्रीन आ गया था, मैसेज आ गया था। ये दोबारा से एक देखिए ग्रीन करके एक पासवर्ड है, इस प्रकार का पासवर्ड आपको भी आएगा, फिर से यहाँ पर डालना है, डालने आपको सबमिट कर देना है, आपका एप्लीकेशन फिलअप कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ये जो नोटिफिकेशन लिंक है ये आप लोगों के लिए वीडियो डिस्क्रिप्शन पर दिया हुआ है, आप लोग जाकर ओपन करके देख सकते हो। और ऑनलाइन अप्लाई का जो लिंक है, जिस पेज पे क्लिक करने से डायरेक्ट ऑनलाइन अप्लाई का लिंक आएगा, वो आप लोगों के लिए दिया हुआ है। दोस्तों आप लोगों को वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना होगा। ये देखिए जब आप अप्लाई करेंगे first part one, one time registration, आप लोगों को पहले वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना होगा। इस वेबसाइट के थ्रू जाके रजिस्ट्रेशन नंबर के साथ आप लोगों को अप्लाई करना होगा, ठीक है। जो लोग प्रोफेशनली अप्लाई का काम करते हैं उनसे कर लीजिएगा, वो उन लोगों को आ जाता आता है, ठीक है। मेरी तरफ से आप लोगों के लिए शुभकामनाएं दोस्तों, बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद। अगर आपको लगता है आपके लिए मेहनत किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।